नमस्कार, मैं निश्टर शर्मा और आप देख रहे हैं न्यूस लाइप पंस्तत्व में विलीन हुई पीएम मोधी की मा हीराबा सोवर्ष की उम्र में ली अंतिम सास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी की मा हीराबेन का आज सुबा एहमदाबाद के यूविन महता अस्पताल में निधन हो गया 200 साल की थी प्रधानमंत्री मोधी ने अपने भाई संग मा हीराबेन को मुखागिन दी इसे पूर्व पीएम मोधी ने मा की पार्थिव धह को कंधा दिया और शब वहन में पार्थिव धह के करीब बैठे रहे मा के निधन की सूचना मिलने पर पीएम मोधी दिल्ली से सुबाद 7 बच कर 45 मिनिट पर एहमदाबाद पहुँचे यहां से वेसीदे गांधी नगर के रायसन गाओं में भाई पंकच मोधी के घर गए जहां मा की पार्थिव धह रखी गई थी पीएम मोधी के पहुँचने पर मा हीराबेन की अंतिम यात्रा शुरू हुई प्रधान मंत्री मोधी की मा हीराबेन को बीते बुद्वार को तब्यत बिगडने पर एहमदाबाद के यूएन महता अस्पताल में भरती कराया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी तब अस्पताल पहुँचे थे और करीब एक घंटा बीस मिनट तक अस्पताल में रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने ट्वीट कर दी मा हीराबेन के निधन की जानकारी लिखा शताबदी का ईश्वर चर्णों में विराम मा में मैंने हमेशा उस त्रिमूर्थी की अनुभूती की है जिसमें एक तपस्वी की यात्रा निशकाम कर्मयोगी का प्रती और मूल्यों के प्रती प्रतिबध जीवन समाहित रहा है प्यम मोदी ने लिखा कि मैं जब उनसे सौवे जर्मदिन पर मिला तो उन्होंने एक बात कही थी जो हमेशा याद रहती है कि काम करो भुद्धी से और जीवन जीवो शुद्धी से हीराबा ने बीते जून महीने में अपना निन्यानवा जन्मदिन मनाया था तब प्रधानमंत्री मोदी उनसे मिलने घर आये थे उस दौरान पीएम मोदी ने हीराबा के पैर धोकर पानी अपनी आखों से लगाया था मा को अंतिम विदाई देने के बाद कर्टवे पत पर पीएम मोदी वंदे भारत क्रेन को दिखाई हरी जन्डी माहीरा बेन को अंतिम विदाई देने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपना पहले से तै कोई कारक्रम रद नहीं किया माके अंतिम संसकार के बाद वहसीदे एहमदाबाद स्थित राजभवन गए और वहीं से पस्ट्रिम बंगाल में हावडा को न्यू जलपाई गुडी से जोडने वाली वंदे भारत ट्रेन को हरी जंडी दिखाई पीम मोदी ने बंगाल में 7,800 करोड रुपे से ज्यादा के डेवलप्मेंट प्रोजेक्ट की शुरुवात की प्रधान मंत्री राश्ट्रे गंगा परिशत की बैठक में भी वर्च्वली जुडे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि हर दिन का उप्योग राश्ट निर्मान में करना है वहीं कोलकाता में कारेक्रम के दौरान कुछ लोगों के ज्रैश्री राम का नारा लगाने से बुखे मंत्री ममता बैनर जी नाराज हो गई और मंच पर जाने के बजाए सामने कुरसी पर बैठी रही पीये मोदी की मा हिराबा के निधन पर राश्ट्रुपती ने जताया दुख बताया भारती आदर्शो का प्रतीक राश्रुपती द्रौपती मुर्मू ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की मा हिराबेन के निधन पर शोक व्यक्त किया है राश्रुपती ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की मा का सौवर्शो का संगषपून जीवन भारतीय आदर्शो का प्रतीक है श्री मोधी ने मात्रदेवु भव की भावना और हीराबा की मूल्यों को अपने जीवन में ढाला। मैं पूर्णे आत्मा की शांती के लिए प्राथना करती हूं। परिवार के प्रती मेरी संबेदनाएं। केंद्रिये ग्रह मंत्री अमिट शहा ने कहा कि मा एक व्यक्ति के जीवन की पहली मित्र और गुरु होती है। जिसे खोने का दुख निसंद है संसार का सबसे बड़ा दुख है। भाजपाद्यक्ष जेपी नडड़ा ने कहा कि हीराबाजी का संगर्ष पून वैसात्विक जीवन सदेव प्रेड़ना दायक है। यूपी के मुख्यमंत्री के जोगी अधितनात ने कहा कि एक पुत्र के लिए मापूरिद दुनिया होती है। मा का निधन पूत्र के लिए असहनियए और अपूनियए शती है। कॉंगरेश के पूर्व अध्यक्ष राहUL Гांधी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी जी की माता श्री, श्री म पुलिस के अनुसार रुडकी के पास मंगलोर थाना छेतर में उन्हें जबकी आई और कार डिवार्डर से टकरा कर पलट गई और उसमें आग लग गई रिशब पन्त किसी फाइटर की तरह कार की विंड स्क्रीन तोड़ कर बाहर निकले डॉक्टरों के अनुसार रिशब की हालत में सुधार है और डॉक्टरों की टीन उनका इलाज कर रही है नए साल से पहले मसूरी में हिमपात, परियाटक खुश, अभी और बर्फ पारी के असार उत्राखंड में मौसम ने करवट बदली और बादलों के डेरे के बीच पहारी चोटियों पर हलका हिमपात और निचले छेत्रों में हलकी बारिच हुई मसूरी में सीजन का यह पहला हिमपात है, लाल टिबा में बर्फ की फाहें गिरने से परियाटकों के चहरे खिल उठे चमोली में आली में भी हिमपात हुआ है, इन दिनों नए साल का जश्र मनाने के लिए बड़ी संख्या में परियाटक आली पहुँचे हुए है रात हुई बर्फबारी के बाद आली का नजारा देखते ही बनता है, पहाडों पर बर्फबारी के बाद मैदानी छेत्रों में शीतलहर का प्रकोब बढ़ गया है मौसम विभाग के अनुसार परवतिय छेत्रों में अभी भी हल्की बारिश और हिमपात के आसार हैं, इसे तापमान में और गिरावट आ सकती है आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे देश दुनिया की नई जानकारियों के साथ, तब तक देखते रहें और सब्सक्राइब कीजिए IIMT मीडिया